है तो मैं आज किस वीडियो के माध्यम से हम आप को बताएंगे कि जो भी रिख है के स्ट्र रहे हैं इस बार भी आएंगे वह कोश्चन आपको बताएंगे छी है तो बीना देरी के बीडियो को सुरू करते हैं और हाँ यह अगर आपको जानकारी वीडियो अगर इंफोर्मेसन अच्छी लगेगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा ठीक है आते हैं मेरे मुद्दे पर यह पिछले फाल का माडल पेपर है ठीक है समेस्टर आपका फस्ट है यानि प्रतम परिछा देंगे उनके लिए सब्जेक्ट आपका हिंदी लिट्रेचर है और प्रशन पत्र कोश्टन पेपर का नाम हिंदी काब है ठीक है और आपको यहां पर पुडांक दिखीगा कि जितने का भी होगा 75 का पुडांक ही रहता समय दो घंटे का मिलता ही आप सभी को मालू करके प्रशन का सब्सक्राइब susy वह सब्सक्राइब के मात्र पूर्ण तो पहला प्रशन है कि राम भक्ति साख्ब के पधियों के नाम लुखति रांबाण बहुति हंडर परसंट आने वाला कोश्चन अध्यों रिंगये कि राम भकति साख् 하지만 कभी लिख नमबर एक पर तुल्फि दाफ दूसरे नमबर पर नाभा दाफ तीसरे नमबर पर आप डूक दादेंगे लीला दाफ और चार पर दादेंगे केसव दाफ यह चार पर प्रमुक कभी हैं राम अक्षि साका के हालाकि तो लिखेंगे रीत बद्र काविधार है पर दिखेंगे नमब एक पर लिखेंगे पर दो पिखेंगे नमबर यह कौ गीके पर प्रमुग का नाम है बिद्यापत इनकी प्रमुग रश्णाओं के नाम लिखे तो इनकी प्रमुग रश्णाओं का नाम लिखेंगे नंबर एक पे लिख देंगे ठीक है नंबर एक पे लिख दीजिएगा कौन से मैं आपको दब्रों कि कई फाई रश्णा है नंबर एक पे आप लोग लिख सकते हैं तो नंबर एक पर लिख दीजेगा भू परिकर्मा नंबर दो पर लिख दीजेगा पुरुस परिच्छा और नंबर तेस पर लिख दीजेगा लिखना वली ठीक है तो यह इनकी कुछ प्रमुक रश्णा है ऐसे लिख देंगे आपको पूरे नमर मिल जाएंगे अगला क्या रहा कि सूर्दाफ किस भक्ति साख्या के कभी ती आप सभी जानते हैं नहीं जानते तो सुन लिख तो पूरुदाफ जी भक्तिकाल के संत काब विधारा के प्रमुक थी ध्यान लखेंगे और अगला कोश्चन तो आप सभी परिशित ही होंगे कभी द्धाफ जी कि भाफ़ा कैसी थी कैसी थी तो कभीर दाफ जी की भाफा जो थी वो फदुक्री एम पंच मेल के खिचडी थी आप सभी जानते हैं तो इस प्रकार के common question पूछे जाफ रकते हैं ठीक है धान रखेंगे उसके बाद आ जाएंगे हम खंडबा की और खंडबा में आपको लग उत्तर देने से पहले यहां पर भी दिसना देश दी गई कि भी यह कितने question करना है और उसका उत्तर कितने सब्दों लिखना है और हर एक प्रश्ण का जो उत्तर देंगे उसके लिए कितने नंबर मिलेंगे आपको यह लिखाओगा पढ़ लिजेगे ठीक है तो लग उत्तरे का पहला प्रस्ण है कि मलिक कि बिरह है ठीक है बिरहन नुभूत का वर्ण कीजिए इन्होंने कुछ रश्णाय रची है उसमें बिरह है पीड़ा है समस्याय है ठीक है यानि कि रोना आएगा तो उस चीज के बारे में आपको लिखना है जो कि एक बहुत ही महत्पूर्ण प्रस्ण है आप लगे के से इनको तभी से के सवदाव जी को कठिन काविका प्रेद कहा जाता है तो यह बात किस लिए कहा जाता है इसके बारे में आपको इस्प्रेंट करके लिखना है कम से कम आपको कितने सब्दों में उपर बताया भी 300 सब्दों में और बहुत ही महत्पूर्ण प्रस्न ध्यान परिच्छा में कई बार रिपीटेट्स बार भी आएगा पक्का अपको गोरखनात की चंचलता कैसे समाप्त होगी तो हर एक इंसान का मन जो है चंचल है और हर एक मुझा इंसान का जो मन है उसको कंट्रोल कर पाना सब की बसकी बात नहीं है और कंट्रोल करने के लिए सब ब्यादा योगा है मोटिवेट रहना गीता पढ़ना ठीक मोटिवेशन थोट सुनना तब जा कि आपका चंचल नहीं हो फक्ता बाकि यह सब चीज यह हर इंसान करी नहीं पाता तो मन चंचली रहता है और इसके करने के सब कुछ तरीके जिनके बारे में आप लोग लिख सक बिद्यापति के काब सवठों का वरण कीजिए इस से माडल में तीन प्रका पूछे जा चुके पहला यह दूफाई एक ओपर अतले होत्तरे में ठीक है तो एक दो परसेंगे फसेंगे यह वाला आता है लेकिन बहुत कम आता पैसे इक नोर कर सकते और महादेवी वर्मा जि कोई गारंटे नहीं लेकिन एक ज़रूर आएगा जो आपके वे फश्टी के समस्टर में महादेवी वर्मा जी का जो प्रस्टायार कर ले न बस तीक है तो महादेवी वर्मा के काब बियानी की रस्टना उसमें बिरह नुभूत पर एक फंचिप टिप लिए कि बिरह है जो सम पेराज़ाराफ की संदुर्सद्व्र्णीय खंट कीजी तो मैं लिए भी आता है यहांपर आपको दो प्रैराज्रांव यह पिर दो प्द यूंगे कहीं कई पर पैराज्राम आतें कहीं पर पद आते हैं तो इसमें आप यहीं लिखना होता संदर्व साहिद व्याख्या हमेशा एक ही नहीं रिपीट होती बदला करती तो इसकी कोई गारंटी नहीं लेकिन कोश्चन जो है वह बार बार रिपीट होते रहे तो उनकी गारंटी ले लिए प्रस्ट पहसेगा ठीक है तो यह वाला पॉर्सन अब एग्नोर करेंगे मतलब क संदर्व साहिद व्याख्या वाला ठीक है अब आज आएंगे हम खंडसा क्यों जहां पर आपको देर घुत्र यानिकी विस्तित्री कोश्चन देखने को मिलेंगे और देर घुत्र प्रस्ण का उत्तर देने से पहले यहां पर कुश्चन रदीव दिगीन को पढ़ लेना है फिर कोश्चन को बढ़ना है और देर घुत्रे का जो सबसे प्रथम प्रस्ण है कि गोरक नात की का विगत विस्ताओं का संचिप्त विवेशन कीजिए गोरक नात से जुड़ा इस माडल पेपर में यह चौथा प्रस्ण है तो दो प्रस्ण जादातर पस्वस्त हैं हमेशा Люб Government की कबीर अपने समय की समाज्विक धार्मिक पाखंड गोरूतियों को दूर करना चाहते थे तर्क युक उत्तर दीजे तो ये भी राममान कुछ असना शवी के लिए ध्यान सबखिस लिए कभीरदाफजी का जीगयून 예क कभीरदाफजी की प्रमुक्रस्णा प्लफ इनकी काबी की जो विशेष्टाएं हैं वो और कभीषदार जी समाज सुधारक हैं और धर्म सुधारक हैं इद दो बातों को विधान रखते हुई आपको इन दोनों प्रश्णों के बारे में मतलब की धर्म सुधारक हैं तैयार कर लिजेगा और प्लस समाज सुधारक जो पीड़ा है उसका वरण अदुतिये हैं इसके बारे हम आपको सिद्ध करना है और एक बहुत ही महात्पूर्ण प्रस्ट है जिसको आपको जोड़ तयार करना है जो पदमावत है महाकाब है इसके जो राइटर है वो मलिक मुहम्मद जाईफी जी है तो इस बात को भी धान रखेंगे और बहुत ही महात्पूर्ण प्रस्ट हैं आपके शिलेवर्ट शकाही फस्ट एक फस्ट्र का का तो आएगा तैह ऑके नेस्ट कोईश्टन आप लोगों की समस्व पृस्तु थैये कि बिहारी जी रीत कालके प्रतिन इधी कभी है अस्ट पस्ट कीजिए मत्तब जो बिहारी जीए ये रित काल के कभी है ना ये बात कैसे पुष्टी हो सकती है इसके बारे में आपको सिद्ध करना है ठीक है प्रतिने दी कभी ये आपको लिखना है और ये भी आप सभी के लिए महात्पॉर्ण प्रशने कई बार रिपीटेड है और उमीद है कि फंसेगा उमीद पूरी है ठीक है तो ये रहा पूरा का पूरा बिए फस्टेयर के फर्स्ट समेस्टर हिंदी काभी का माडल पेपर कुष्टन पेपर जो की बहुत ही आप लोगों के लिए इंप्रॉटन वीडियो में बताएं और इस माडल पेपर से जो जो मैंने को बताएं इनको द्रूर तैयार कर लिजेगा और इन सभी प्रस्टों का उत्तर चाहिए तो आपको वीडियो की डिस्कूर्शन में टेलीग्राम वाट्साप का लिंक मिल जाएगा अगर आप उसके मैसेज करेंगे तो हम को सब्सक्राइब कर देंगे बाकि हमने आप सभी के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं ठीक है इस्टूडेंट डोट इन विबसाइट का नाम है ठीक इससे भी आप लोग तैयारी कर सकते हैं ओके मिलते हैं और ने वीडियो के शाज अब तक लेजाएंगे